सो हेलो गाइज, मैं हूं Soumyajit and welcome back to my YouTube channel. आज मैं आया हूं साइनी मोटर्स में और अगर आप वेस्ट बंगाल से हो और आपको मारुति का कोई भी प्रोडक्ट परचेस करना है तो आप इनसे ज़रूर कांटेक्ट कीजिए। स्क्रीन में फ़ोन नंबर एंड एड्रेस वगैरह शो हो रहा है। सो, आज मैं आपको दिखाने वाला हूं अपडेटेड Maruti Suzuki Ecco. इसमें आपको टोटल टू वेरिएंट्स देखने के लिए मिल जाता है। एक है इसका फाइव सीटर और दूसरा है इसका 7 सीटर वाला वेरिएंट। और आज मेरे पास जो वेरिएंट अवेलेबल है वो है इसका 5 सीटर वाला वेरिएंट। तो चलिए अभी पहले इसके की से स्टार्ट कर लेते हैं। सो इसमें आपको कुछ ऐसे दो फिजिकल कीज़ कंपनी ने ऑफ़र किया है और, और इनका जो लुक है, ठीक है, ये आपको काफ़ी बेसिक सा लुक इसमें आपको मिल जाता है। तो चलिए अभी पहले इसके फ्रंट प्रोफाइल से स्टार्ट कर लेते हैं। सो आपको फ्रंट में यहाँ पर clear lens reflector based halogen headlamps company ने ऑफर किया है और इनका जो थ्रो है वो आपको काफ़ी बढ़िया देखने के लिए मिल जाता है। और गाइस ये है ecco का फ्रंट ग्रिल। इसमें आपको पूरा मैट ब्लैक फिनिशिंग के साथ फ्रंट ग्रिल देखने के लिए मिल जाता है और आपको बीच में यहाँ पर मारुति सुजुकी का लोगो दिया गया है। और ये है ecco का फ्रंट बम्पर का लुक। इसमें आपको मैट, मैट ब्लैक फिनिशिंग के साथ पूरा फ्रंट बम्पर दिया गया है और, और इसमें आप after market front fog lamp वगैरह भी इंस्टॉल करा सकते हो, ठीक है। उसके लिए भी आपको एक पर्टिकुलर स्पेस मिल जाता है और आपको फ्रंट बॉनेट में क्रीज लाइंस मिल जाता है for a, for a aerodynamic look. और आपको इसमें dual wiper and a dual washer का पूरा सेटअप मिल जाता है। हाँ, तो चलिए अभी इसका साइड प्रोफाइल देख लेते हैं। सो, सो गाइज ये है Maruti Suzuki Eeco 5 seater का साइड प्रोफाइल का लुक। इसमें आपको फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स और आपको रियर में ड्रम ब्रेक्स कंपनी ऑफर करता है। और गाइज इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो है 160 mm का। इसमें आपको पूरा क्लियर ग्राउंड क्लियरेंस देखने के लिए मिल जाता है। और ये है इसके ओ आर वी एम्स, ये आपको पूरा मैनुअली एडजस्टेबल ओ आर वी एम्स मिल जाता है in matte black finish. Side fender में आपको ऑरेंज, ऑरेंज लेंस के साथ साइड टर्न इंडिकेटर दिया गया है। और आपको ecco में 13 इंच में स्टील व्हील्स मिल जाता है। और, और इनका जो साइज़ है वो है one fifty five by sixty five R thirteen. और गाइज़ ये है इसके साइड डोर ओपनिंग हैंडल्स, ठीक है, ये आपको पूरा ब्लैक कलर में दिया गया है। और गाइज़ ecco का जो सेकेंड रो डोर है, ठीक है, वो आपको पूरा स्लाइडिंग फंक्शन के साथ मिलता है। और आपको ecco में 3675 mm का इसमें आपको लेंथ दिया गया है। और, और आपको ecco का जो व्हील बेस है, ठीक है, वो है 2350 mm का इसमें आपको व्हील बेस मिल जाता है। और गाइज़ ये है पूरा इसका साइड प्रोफाइल का लुक। सो साइड प्रोफाइल से आप इसका पूरा लुक देख सकते हो, ठीक है। इसमें आपको काफ़ी सिंपल एंड सोबर लुक्स दिया गया है। और गाइज़ ये है ecco का पूरा रियर प्रोफाइल का लुक, ठीक है, आप इसका पूरा रियर लुक्स देख सकते हो, ठीक है। ये आपको काफ़ी बॉक्सी काफ़ी बॉक्सी लुक्स के साथ ये आपको दिया गया है, ठीक है। और एकदम काफ़ी सिंपल सोबर आपको इसका पूरा लुक्स मिल जाता है। और ये है ecco के रियर टेल लैम्प्स।
इसमें आपको पूरा red lens halogen tail lamps मिल जाता है, ठीक है। और आपको यहाँ पर इको का एक ग्राफिक्स दिया गया है, अब मारुति सुजुकी का लोगो और अब ग्लॉस ब्लैक फिनिश में आपको पूरा नंबर प्लेट एप्लिक दिया गया है। और इसमें आपको टू पॉइंट रिवर्स पार्किंग के साथ नॉन बॉडी कलर में आपको पूरा रेयर बम्पर मिल जाता है, ठीक है। और आपको ऊपर में एक हाई माउंटेड स्टॉप लाइट दिया गया है और आपको इको में थर्टी टू लीटर्स का फ्यूल टैंक मिल जाता है, ठीक है। और आपको ये की से ओपन करना पड़ेगा। तो चलिए गाइज अभी इसका पूरा इंटीरियर लुक देख लेते हैं। सो ये है इको का ड्राइवर साइड डोर ट्रिम का लुक, ठीक है। ये आपको पूरा सिंगल टोन कलर कॉम्बिनेशन में पूरा दिया गया है। और ये है इको के पूरा डैशबोर्ड का लुक, इसमें आपको डुअल टोन में पूरा डैशबोर्ड मिल जाता है। तो चलिए अभी एक बार पूरा इको को ऑन कर लेते हैं। सो इसमें आपको black and off white colour के पूरा कॉम्बिनेशन में आपको पूरा इसका पूरा डैशबोर्ड दिया गया है। और आपको इको में अब पावर स्टीयरिंग नहीं मिलता है, ठीक है। इसमें आपको नॉर्मल मैनुअल स्टीयरिंग व्हील दिया गया है। और आपको यहाँ पर सारे लाइट्स के कंट्रोल्स मिल जाते हैं, ठीक है, राइट साइड में। और आपको लेफ्ट साइड में फ्रंट वाइपर के कंट्रोल्स मिल जाते हैं, ठीक है। और गाइज ये है इको का इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर। इसमें आपको एस्प्रेसो और ऑल्टो के टेन का इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर अभी इसमें दे दिया है कंपनी ने, ठीक है। ये आपको पूरा फुल डिजिटल में मिलता है। और ये है इसके एसी वेंट्स, ठीक है। ये आपको पूरा मैनुअली एडजस्टेबल एसी वेंट्स मिल जाता है। और आपको ठीक उसके नीचे एसी कंट्रोल्स दिया गया है, ठीक है। आपको इको में पूरा मैनुअली कंट्रोल एसी वेंट्स मिल जाता है। और गाइज इन और गाइज इन एसी का जो थ्रो है ये आपको ठीक ठाक मिल जाता है। और गाइज आप यहाँ पर म्यूज़िक सिस्टम वगैरह इंस्टॉल करा सकते हो, फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन, और आपको यहाँ पर एक ट्वेल्व वोल्ट का पावर आउटलेट मिल जाता है। और गाइज़ यह है इसका ग्रुप बॉक्स, इसमें आपको काफ़ी डिसेंट सा स्पेस मिल जाता है। और गाइज़ अभी आपको इको में डुअल एयरबैग्स ऑफर किया है कंपनी ने। और यह है इसका रियर व्यू मिरर, एक रीडिंग लाइट आपको दिया गया है, ठीक है। और ये आपको पूरा हैलोजन में मिलता है। A co-driver side sunset and a driver side sunset without any vanity mirror. और आपको यहाँ पर हेडलाइट लेवलर मिल जाता है। और गाइज ओवरऑल इको का जो डैशबोर्ड है वो काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का है। और आपको यहाँ पर हैंड ब्रेक मिल जाता है। और ये है पूरा इको के पूरा डैशबोर्ड का लुक, ठीक है। काफ़ी बढ़िया लुक्स आपको यहाँ पर पूरा देखने के लिए मिल जाता है। तो चलिए अभी एक बार इसका सेकेंड रो देख लेते हैं। सो सेकेंड रो का जो डोर है वो आपका वो आपको पूरा ऐसे करके अनलॉक करना पड़ेगा। और ये है इसके सेकेंड रो सीट्स के लुक, इसमें आपको पूरा एकदम बेंच टाइप में पूरा सीट मिल जाता है, ठीक है। और और इसका जो फैब्रिक अपॉल्स्ट्री है वो आपको डुअल टोन में दिया गया है, ठीक है। और आपको इको में all four non adjustable headrest company ने ऑफर किया है, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हो। तो चलिए गाइज अभी इसको पूरा क्लोज कर देते हैं, ठीक है, इस सेकेंड रो डोर को स्लाइड करके। और अभी गाइज देखते हैं, ठीक है, इको का जो बूट स्पेस है, ठीक है, उसमें आपको बूट्स मतलब पूरा स्पेस कैसा मिलता है। सो आपको ऐसे करके इसको अनलॉक करना पड़ेगा। और और इसमें आपको अब मैग्नेटिक बटन नहीं मिलता है, ठीक है, इसमें एक नॉर्मल बटन दिया गया है। और गाइज़ ये है इको का पूरा बूट स्पेस। इसमें अगर आप चाहो तो आप इसमें थर्ड रो सीट भी इंस्टॉल करा सकते हो, ठीक है, उसका भी एक एक ऑप्शन है। और मतलब अगर आप इसको नॉर्मल 5 सीटर में ही परचेस करोगे तो तो आपको इसका रियर बूट स्पेस काफ़ी मतलब बहुत ही अच्छा स्पेस इसमें आपको मिल जाएगा। हाँ, तो चलिए गाइज़ अभी बात करते हैं इसके इंजन के बारे में। इसमें आपको मिलता है 1.2 litre 4 cylinder K twelve N naturally aspirated petrol engine. इसमें आपको 79 बी एच पी का पावर मिल जाता है और 104 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क। और इस इंजन से आप आराम से 19 टू 20 के एम पी एल का माइलेज आप इससे आराम से निकाल पाओगे। So friends, if you like this video then please subscribe my YouTube channel, like, share and comments. Thank you.